Hello guys, welcome to CAREER MEDIA once again. My name is Gulshan Jha. Friends, MCC की Stray vacancy round के रिजल्ट आ गई है और रिजल्ट आने के बाद जो है वो हमने कुछ पॉजिटिव शिफ्ट एमसीसी की Stray vacancy round में देखा। एमसीसी की stray vacancy round in the sense कि जिसकी बात हम कर रहे हैं वो DNB all India quota 50% seat और डिप्लोमा की बात कर रहे हैं। हालांकि जो डीम्ड यूनिवर्सिटी उसकी क्योंकि काउंसलिंग Stray vacancy ऑफलाइन होती है तो वो जो है वो अब कंडक्ट होंगी वो कॉलेज लेवल पे। बट जो एमसीसी की ऑल इंडिया 50% सीट्स हैं और डीएनबी की और जो डिप्लोमा के सीट्स हैं उसमें हमने कुछ हद तक ज़रूर पॉजिटिव शिफ्ट हमने ब्रांच वाइज देखा है क्योंकि उसकी रिजल्ट आ चुकी है। इसके बाद मेरे पास बहुत सारे क्वेरीज जो हैं वो स्टूडेंट्स के ये आते हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है एमसीसी की काउंसलिंग में और या फिर karnataka की काउंसलिंग में, एंड now अब उनको ऐसा फील हो रहा है कि उन्हें रजिस्ट्रेशन करनी चाहिए थी क्योंकि अ, अभी जो सीटें हैं वो देखें तो डीम्ड में भी, डीम्ड की Stray vacancy round में भी कुछ सीटें खाली है और karnataka की Stray vacancy round में तो काफ़ी सीटें खाली है। तो वैसे स्टूडेंट्स जिन्होंने रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया उनके लिए तो इन स्टेट्स की या इन Stray vacancy round की जो काउंसलिंग के दरवाजे हैं वो फ़िलहाल क्लोज हैं। हालांकि ये ज़रूर है कि जिन स्टूडेंट्स ने रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनके पास अभी भी अपॉर्चुनिटी है कि वो Stray vacancy अटेंड करके सीट पा सकते हैं। तो अगर अभी भी आपने अगर एमसीसी की डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के लिए एमसीसी की रजिस्ट्रेशन की हुई है या फिर karnataka स्टेट्स में हमने देखा कि काफ़ी सीटें बची हुई है, रीज़न हम सबको पता है कि karnataka स्टेट की काउंसलिंग काफ़ी डिले स्टार्ट हुई थी, बट अभी जो करंट सिचुएशन है उसमें karnataka स्टेट के ई में भी काफ़ी सीटें खाली है। तो अगर आपने karnataka या फिर एमसीसी में अपना रजिस्ट्रेशन किया हुआ और Stray vacancy round में अभी भी आप सीट पाने के इच्छुक हैं तो आप इनकी Stray vacancy round counselling attend कर सकते हैं। हालांकि जहां तक मैंने जो मैंने पहले भी आपको बताया है कि जो इनकी Stray vacancy round होगी वो ऑफलाइन होगी। सो ऑब्वियसली अगर आपको डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ आप टारगेट कर रहे हैं तो आपको कॉलेज टू कॉलेज विजिट करके उनकी काउंसलिंग को अटेंड करनी होगी। एट द सेम टाइम अगर आपके ये karnataka को टारगेट कर रहे हैं जहाँ पे डिसेंट नंबर ऑफ सीट्स बची हुई है अभी भी और अच्छे अच्छे ब्रांचेस की बची हुई है, तो वो आपको karnataka की जो फिजिकल राउंड काउंसलिंग है, दैट इज ऑफलाइन काउंसलिंग, वो उसको उसको अटेंड करनी होगी। सिर्फ एक ही कंडीशन है कि आपकी रजिस्ट्रेशन जो है वो वहाँ की हुई होनी चाहिए। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। At the same time stray vacancy round में जो कॉलेज वाइज कट ऑफ या फिर ब्रांच वाइज कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ जो है उस पर मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर के आऊँगा कि Stray vacancy round में गवर्नमेंट की, डीएनबी की, डिप्लोमा की जो कट ऑफ है वो किस रैंक तक गई है, सो that अगर स्टूडेंट्स 2023 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। That's all for today, thank you so much. कोई भी क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। Thank you.